Hello everyone, welcome you all to Beyond Trading. Friends, SEBI ने भी एक सर्कुलर निकाला बीस तारीख को, बीस जुलाई को, जिसके बारे में काफ़ी कन्फ्यूजन है। लोग तो, कुछ अलग ही इंटरप्रिटेशन निकाल रहे हैं सर्कुलर का कि बिल्कुल ही मार्जिन बंद हो जाएगा, बिल्कुल INTRADAY TRADING बंद हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, मैं आपको, मैंने सर्कुलर पढ़ा है तो मैं इसकी जो डिटेल्स हैं वो आपसे शेयर कर देता हूँ। तो ये सामने आप देख रहे हैं ये सर्कुलर है, ये चार पेज का सर्कुलर है, इसकी थोड़ी सी लैंग्वेज टेक्निकल है, तो मैं जो इसकी डिटेल्स हैं जो मैं आपको ब्रीफ कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स, सर्कुलर जो SEBI ने निकाला है वो बेसिकली मार्जिन के ऊपर है, जो मार्जिन ब्रोकर्स आपसे कलेक्ट करते हैं जब आप ट्रेडिंग करते हैं। तो जनरली होता क्या फ्रेंड्स, हम लोग जब ट्रेडिंग करते हैं, जब हम इक्विटी में ट्रेडिंग करते हैं तो हम जो मार्जिन देते हैं वो V A R plus E L M होता है, यानी कि वैल्यू एट रिस्क और एक्सट्रीम लॉस मार्जिन। ये दो मार्जिन जो होते हैं जो हमें पे करने होते हैं ब्रोकर को। और ऐसे ही फ्रेंड्स, जब हम अपना डेरिवेटिव्स में ट्रेडिंग करते हैं, यानी कि फ्यूचर्स एंड ऑप्शन में ट्रेडिंग करते हैं, तो हम जो पे करते हैं वो स्पैन, एस पी एन मार्जिन और एक्सपोजर मार्जिन। ये कुछ ये मार्जिन्स हैं, ये कुछ टेक्निकल टर्म्स होती हैं, इनके अपने एक पैरामीटर्स होते हैं इनको निकालने के। तो ये मार्जिन्स सिस्टम्स निकालते हैं, ये कंप्यूटर से कैलकुलेट होते हैं based on volatility of stock. तो होता क्या है फ्रेंड, स्टॉक जितना वॉलेटाइल होगा उसी उसमें मार्जिन इतना ही ज़्यादा पे करना होता है। तो इक्विटी में हम वैल्यू एट रिस्क और प्लस ये मार्जिन पे करते हैं और फ्यूचर एंड ऑप्शंस में हम स्पैन और एक्सपोजर मार्जिन पे करते हैं। तो फ्रेंड्स, जो भी इनके मार्जिन होते हैं, आपने कितना पैसा देना है किसी स्टॉक को ट्रेड करने के लिए, वो आपको उसकी वॉलेटिलिटी पे डिपेंड करता है। अगर स्टॉक बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है या कोई स्टॉक कम वॉलेटाइल है तो उसके अंदर मार्जिन कम होता है। जैसे रिलायंस अच्छा स्टॉक हो गया, एच डी एफ सी अच्छे स्टॉक्स है, जो ब्लू चिप स्टॉक्स हैं उनके अंदर मार्जिन हमेशा कम होता है, पंद्रह से बीस, बाईस परसेंट के आसपास होता है। और जो स्टॉक्स बहुत वोलेटाइल होते हैं जैसे डी एच एफ एल हो गए या इंडियाबुल्स हाउसिंग हो गए, इनके अंदर मार्जिन काफ़ी कंपेरेटिवली काफ़ी ज़्यादा होते हैं क्योंकि इनमें वॉलेटिलिटी काफ़ी होती है। तो फ्रेंड्स, अभी सर्कुलर के हिसाब से अगस्त दो सौ इक्कीस, अगस्त दो हज़ार इक्कीस के बाद से ये जो मार्जिन्स हैं, ये जो भी मार्जिन्स हैं, ये ब्रोकर्स को कंपलसरी आपसे लेने होंगे। लेने होने से मतलब ये है, अब भी लेते हैं, जैसे आप किसी, अ, किसी ब्रोकर में ट्रेड करते हैं, मार्जिन्स ये अब आप, आप अभी भी लेते हैं आपसे, बट वेरी करता है। कोई ब्रोकर आपसे पूरा मार्जिन ले रहा है, कोई ब्रोकर उसका आधा ले रहा है और कोई वन फोर्थ ले रहा है। तो अभी SEBI ने ये, ये कहा है कि अब ऐसा नहीं होगा। अब आपको जो अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक की डेडलाइन दी है, उसके बाद आपको जो भी मार्जिन है वो पूरे के पूरे आपको लेने होंगे। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख रहे हो ये एक एक्सेल शीट है जिसमें कि सारे जितने भी हमारे आप इक्विटी में अगर ट्रेड करोगे तो ये मार्जिन्स आपको देने होंगे। तो अगर हम इसमें देखें, कोई स्टॉक हम देख लेते हैं, आ, कोई अच्छा स्टॉक हम देख लेते हैं। तो आप अगर देखें, हम एच डी एफ सी को देख लेते हैं इसमें, वन सेकेंड मैं यहाँ पे फाइंड कर लेता हूँ।
हाँ फ्रेंड्स, आप देखेंगे ये यहाँ पे H D F C bank है। तो अगर H D F C bank का आपने, अ, ये आप देखो यहाँ पे 14 और प्लस 3, यानी कि जो वी ए आर है वैल्यू एट रिस्क मार्जिन इसका 14.83 है और जो इसका ई एल एम है एक्सट्रीम लॉस मार्जिन वो 3.5 है, तो टोटल 18.33 है। तो यहाँ पे आप ऐसा समझो कि अगर आपको एक लाख रुपया, अ, एक लाख रुपये के स्टॉक लेने हैं H D F C bank के, तो आपको केवल अट्ठारह हज़ार तीन सौ तीस रुपये देना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि 18,330 रुपये देके आप 1 लाख रुपए के स्टॉक एच डी एफ सी के उठा सकते हो। बट होता क्या है, बहुत सारे जो ब्रोकर हैं, क्योंकि कंपटीशन बहुत हो गया इस फील्ड में, बहुत सारे ब्रोकर क्या हैं वो आपको 5,000 में भी 1 लाख की, अ, ट्रेडिंग करा देंगे। तो उससे क्या है, ब्रोकर को तो रिस्क है ही, क्लाइंट को भी बड़ा रिस्क हो जाता है। अगर मार्केट में एडवर्स मूवमेंट होगी तो क्लाइंट को, क्लाइंट की सारी कैपिटल उड़ जाएगी और ब्रोकर को भी एक ऐसी स्थिति हो जाएगी कि वो ब्रोकर को भी पे नहीं कर पाएगा। तो इसलिए SEBI अब यहाँ थोड़ा स्ट्रिक्ट हो गया है कि अगले साल अगस्त, अगस्त से ये मार्जिन, जो दो मार्जिन है, ये आपने पूरे लेने हैं। अगर आप इनसे कम अगर लेते हो, अप फ्रंट जो आप लेते हो मार्जिन क्लाइंट से, तो वो आपको अगर आप कम लेते हो तो आपको उसके लिए पेनल्टी देनी पड़ेगी। तो एक तो, अ, SEBI ने इसमें अपने क्लियर किया कि अगस्त 2021 में जो ये दो मार्जिन है वी आर ई एल एम, ये आपको पूरे पूरे लेने हैं, अगर आप नहीं लेते आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी। ऐसे ही फ्रेंड्स, अगर आप अगर देखें, अ, मैं आपको ये तो हमने इक्विटी का बताया, ऐसे ही हमारा जो एफ एंड ओ होता है, एफ एंड ओ हमारे दो मार्जिन होते हैं, स्पैन मार्जिन और प्लस एक्सपोजर मार्जिन। हर स्टॉक का अपना होगा बेस्ड ऑन इट्स वॉलेटिलिटी। तो आप अगर यहाँ देखें, पहले स्टॉक है एसीसी, इसका स्पैन 15.96 है और एक्सपोजर इसका 7.07 है, तो टोटल 23% है। यानी कि आप अगर, अ, ये इसका कोई फ्यूचर ट्रेड करते हो जिसकी वैल्यू, जिसकी वैल्यू अगर, जिसकी वैल्यू मान लो अगर 1 लाख रुपये है, सपोज कीजिए, मैं सपोज कर रहा हूँ, तो आपको 23,000 यानी कि 23% उसका 23,000 दे, देने से आप उसको ट्रेड कर सकते हो। ये जो दो मार्जिन होते हैं, ये जनरली आप अगर नॉर्मल, अ, में ट्रेड, एम आई एस में ट्रेड की बात नहीं कर रहा मैं, नॉर्मल में आप ट्रेड करते हो तो आपको इतना मार्जिन देना पड़ेगा। अब अगस्त 2021 के बाद क्या होने जा रहा है फ्रेंड्स, ये जो एम आई एस में, जो हम एम आई एस में सौदा डालते हैं, यानी कि हम इंटरडे के लिए सौदा डालते हैं, उसमें बहुत सारे ब्रोकर इसमें आपको लिवरेज देते हैं, कोई 2 टाइम्स देता है, कोई 4 टाइम्स देता है, कोई आपको इवन ऐसे ऐसे ब्रोकर्स भी हैं जो 10 टाइम्स देते हैं। तो अगस्त 2021 के बाद क्या होगा फ्रेंड्स, ये जो एम आई एस वाला जो लिवरेज है ये बिल्कुल बंद हो जाएगा और आपको जो स्पैन मार्जिन है और जो आपका एक्सपोजर मार्जिन है ये आपको पूरा देना पड़ जाएगा। तो कहने का मतलब फ्रेंड्स ये है, आने वाले टाइम में आपको इंट्राडे में भी सेम मार्जिन लगेगा और ओवरनाइट पोजीशन आप कैरी कर रहे हो उसमें भी आपको सेम मार्जिन लगेगा। तो ये एक सबसे बड़ा बदलाव है इसमें। आपको अगले साल से अगस्त से आपको इसमें ये मार्जिन जो इंटरडे में लग रहा, जो आपको, अ, नॉर्मल उसमें लग रहा है, यानी कि ओवरनाइट पोजीशन कैरी करने में लग रहा है, वही मार्जिन आपको इंटरडे में भी लगेगा। तो इससे हुआ क्या कि आपको जो हमारे इंटरडे प्लेयर्स हैं जो अभी, अ, क्योंकि काफ़ी ब्रोकर्स ऐसे हैं जो 5 टाइम्स, 10 टाइम्स, इवन 20 टाइम्स तक की लीवरेज दे रहे हैं, अ, फ्यूचर ऑप्शन पे काम करने के लिए, तो वो एक हालांकि चीज़ गलत भी है। SEBI ने लॉन्ग, अ, टर्म से अगर देखें इसको तो इसको अच्छा किया है कि मार्जिन को उन्होंने बिल्कुल इंटरडे के लिए कम कर दिया है। क्योंकि होता क्या फ्रेंड्स, हम, अ, रिटेलर्स जो होते हैं, अ, लिवरेज ले तो लेते हैं काफ़ी, बट उससे क्या है ना हमारी कैपिटल वाइप आउट होने की बहुत ज़्यादा संभावना होती है। तो इट्स अ वेरी Welcome and good step by SEBI. तो फ्रेंड्स ये जो दो मेन चीज़ें हैं इसके अंदर जो मैंने आपको बताई हैं, जो आप इक्विटी में जो भी काम कर रहे हैं तो इक्विटी में जो हमारे दो मार्जिन है वी ए आर और ई एल एम, वो ब्रोकर को अपफ्रंट आपसे लेने ही पड़ेंगे। उसके मतलब उसके उससे कम अगर ब्रोकर आपसे मार्जिन ले रहा है तो इसका मतलब उसको पेनल्टी देनी पड़ेगी, तो उसके लिए मैंडेटरी हो जाएगा। ऐसे ही इसके अंदर जो हम इंटरडे और हमारा ओवरनाइट है, डेरिवेटिव्स के अंदर जो इंटरडे ओवरनाइट है वो हमारा सेम हो जाएगा, दोनों में सेम मार्जिन लगेगा अगस्त 2021 से। तो ये बात सही है, इंटरडे INTRADAY TRADING अब हमारी इतनी ज़्यादा लिवरेज वाली नहीं रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप मैंने आपके जो डाउट हैं सर्कुलर से लेकर क्लियर कर दिए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। Thank you so much friends.